नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है मनुज आप देखरहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एक हो नया वीडियो लाया हूं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं मैं होंडा साइन को यानी होंडा की साइन बी आप 26 के अनदर आ चुकी है ये शोरूम के अंदर मिल रही है तो दोस्तों जो कलर देख रही हो है ऑफ M कलर देख रही हो इसके अंदर रेडंड वाइट दो कलर की पत्ति या अन्गी तीन कलर से मिलकर यह कलर जो गाड़ी का बना हुआ है बहुत सांदाल लग राए है शाइनिंग बहुत अच्छी तो दोस्तो इसकी अंदर डोभेरियंट आते हैं अभी फिलाल में दो इंगिंग सु इसके ऑन्दर आजाता είναι और एक drum brake में आती है तो हवी जो मैं बताने वाला हूँ डिस्क ब्रेक वाली बताने वाला हूँ यदि दोस्तों इसकी प्राइज की बात करूँ ड्रम वाली की तो वो 80,000 के आसपास पढ़ रही है और यदि डिस्क वाली की प्राइज की बात करते है तो वो 86 मतलब 86,000 रुपे की पढ़ रही है दोस्तों यदि इसके इंजन की बात की जाए तो सिंगल सलेंडर 124 cc का सिंगल सलेंडर इंजन है इसका वेट 114 kg के आसपास आता है और इसकी BHP पाबर 10.5 यानि 10.5 BHP पाबर दी गई है जो 7,000 RPM जनरेट करती है यदि दोस्तों इसके गेर की बात की के जाए तो इसमें मैनुवल 5 गेर आते है हेलाई वील के अंदर आती है ट्यूबलेस टायर है फ्यूल इंजन दिया गया है इसके अंदर तो दोस्तों इसके टैंकी बात की जाए फ्यूल टैंकी केपेसिटी 10.5 के लीटर बताई गई है और दोस्तों इसके रिजर्व के अंदर 1.3 लीटर रहता है और दोस्तो यदि इसके टायर की बात की जाए तो 80 by 100 और 18 इंच के अंदर आता है टूबलेस टायर हैं दोस्तो लुख बाइयो है 5감을 SumDo गू dei इसके साइड में यदी ठ्फरन्ट की जाए तो दोनों साइड में ये देखिए हैड लाइट दी गई आप दोस्तो इसकी सफ्रंट की बात की जाए तो इसके में सामने देखते हैं तो हैयल लाइट दी गई ओर दोनों था इंडिकेटर है वह सामदार गाड़ी लग दिये से बात करते हैं तो दोस्तों से कुछ स गए दिखती आपके लोगो दिया गया है कि जिसमें जिस् enclosure लिखा हुआ है तो म्सेंन आप आपके पास पहोंल दोस्तों अब अगले वीडि़िके साथ मिलते हैं जाहिन, नमस्कार